अस्सलाम वालेकुम dear students. Dear students, admission 2021 की इस सीरीज़ में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम आज हम एक टेस्ट के बारे में बात करेंगे जिसे NAT कहा जाता है, यानी National Aptitude Test. Students, NAT साल में तकरीबन स्टूडेंट्स National Aptitude Test साल में कई मरतबा लिया जाता है, जिसकी डेट्स यूँ हैं। जो पहला NAT का टेस्ट हुआ था वो 17 जनवरी को, दूसरा NAT टेस्ट 14 फरवरी को, तीसरा NAT टेस्ट 14 मार्च को, चौथा NAT टेस्ट 18 अप्रैल को, पांचवा NAT टेस्ट 23 मई को और छठा NAT टेस्ट 13 जून को और सातवां NAT टेस्ट 11 जुलाई को लिया गया था। आठवां टेस्ट उनतीस अगस्त को, नौवां टेस्ट 19 सितंबर को, दसवां टेस्ट 17 अक्टूबर को, ग्यारहवां टेस्ट 11 नवंबर को और बारहवां टेस्ट 19 दिसंबर 2021 को लिया जाएगा। अगर हम उन सिटीज़ की बात करें जिसमें National Aptitude Test कंडक्ट करवाया जाएगा तो उसमें फैसलाबाद, Islamabad, कराची, लाहौर, मुल्तान, पेशावर, क्वेटा, रावलपिंडी, बहावलपुर, डेरा गाजी ख़ान, गुजरांवाला, हैदराबाद और सखर शामिल हैं। स्टूडेंट, अगर हम NAT पेपर पैटर्न और क्वेश्चन डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, स्टूडेंट्स हम NAT पेपर पैटर्न और क्वेश्चन डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो इसमें इसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहली कैटेगरी के वो स्टूडेंट हैं जिन्होंने 12 साल की एजुकेशन ली है और दूसरी कैटेगरी के वो लोग हैं जिन्होंने 14 साल की एजुकेशन ली है। पहली कैटेगरी में जिन्होंने 12 साल की एजुकेशन ली है उन्हों उनमें छः टाइप्स के कैंडिडेट्स शामिल हैं, जिनमें पहले नंबर पर वो बच्चे जिन्होंने एफएससी प्री Engineering ग्रुप से की है, एफएससी प्री मेडिकल ग्रुप से की है और 12 ईयर की एजुकेशन आर्ट्स ग्रुप में है, कंप्यूटर ग्रुप में है, जनरल साइंसेज में है और आई कॉम में है। इन सब कैटेगरी के स्टूडेंट्स के एक ही पेपर पैटर्न है, वो ये है।
के total marks 90 आएंगे, जिसमें 20 इंग्लिश के MCQs, 20 एनालिटिक्स के, 20 quantitative के और 30 सब्जेक्टिव के MCQs होंगे। और अगर हम कैटेगरी टू की स्टूडेंट्स की बात करें जिन्होंने 14 साल की एजुकेशन ली हुई है, उनके marks हंड्रेड्स होंगे, जिनमें इंग्लिश 20 marks की, एनालिटिक 15 marks के, quantitative 15 marks के और सब्जेक्टिव 50 marks के, तो उनके 100 marks की ऑप्शंस आएंगी। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि National Aptitude Test कहाँ पर एप्लीकेबल होता है। स्टूडेंट्स, अगर कोई स्टूडेंट एक बार National Aptitude Test देता है तो वो एक साल तक वैलिड रहता है। और अगर हम बात करें कि ये किन Universities में वैलिड होता है तो उनमें बेशुमार Universities शामिल हैं, जिसके नाम ये हैं: Quaid-e-Azam University Islamabad, Centre for Advanced Studies in Engineering C E C O S University Peshawar, com COMSATS University Islamabad, Doctor A Q Khan Institute of Computer Science and Technology, Fatima Jinnah Women University Rawalpindi, Federal Urdu University Islamabad campus, GIFT University Gujranwala, Gomal University D I Khan, Government College University Faisalabad, Imperial College of Business Studies, Institute of Business and Management Lahore, Institute Institute of Management Sciences Peshawar, Institute of Southern Punjab Multan, Institute of Space and Technology Islamabad,
International Islamic University Islamabad, Islamia University Bahawalpur, Karachi Institute of Technology and Inter Entrepreneurship.